हेलो एवरिवन तो आज मैं आप सबसे एक ऐसे इंसिडेंट का जिक्र करने वाली हूँ जो सोच कर अभी भी मुझे डर लगता है मैंने आपको अपने पहले दिन के बारे में तो सब कुछ बता दिया बट उसके बाद क्या हुआ वो नहीं बताया और specially मुझे इस बात पर डिसकस करना है कि मेरे मेडिकल कॉलेज जॉइन करने के एक हफ़ते बाद टीचर ने हम सब को जब बोला था कि तुम्हें कैडवर को डाइसेट करना होगा खुद से उस टाइम मेरी क्या अंदर से फीलिंग थी और मेरा क्या रियाक्शन था उस चीज पर यह इस वीडियो में आपको सब कुछ अच्छे से बताने वाली हूँ जो लोग मुझे नहीं जानते हैं मेरा नाम सोभिया फातिमा है सबसे पहले तो जब मैं मतलब गई थी कॉलेज में और जब डेट बॉड़ी यानि के क्याडवर को देखा था उसी टाइम में इतना जादा डर गई थी इतना जादा डर गई थी मुझे आज भी याद है कि मैं साढ़े साथ बजे तक आज आया करती थी कॉलेज घर से आती थी तो आज आया करती थी और आठ बजे या पॉने आठ बजे के अप्रोक्स डैसेक्शन हॉल खुलता था और मैं पहली लड़की होती थी जो जाती थी डैसेक्शन हॉल के अंदर मैं जिस सुभा जब भी डाइसेक्शन हॉल में इंटर करती थी तो बस मैं एक अकेली रहती थी और मेरे अलावा दो कैड़ेवर लेटे हुए रहते थे टेबल्स पर और कभी-कभी मुझे इतना ज़ादा डर लगता था मतलब मैं जाकर अपने सीट पर बैड भी जाती थी तब ही मैं पीछे मेरा ध्यान जाता था तो मुझे उन दोनों की मतलब शकल दिख जाती थी तो ओविसली डर तो लगता ही है डर सबको लगता है और जब कोई एक नीट होता है और जब उसका नीट क्राक होता और वो जाने वाला होता है मेडिकल कॉलेज उस टाइम सबसे बड़ा डर जो सबको लगता वो यही लगता है कि कैडवर्स होंगे तो बहुत लोग बोलते हैं कि बिहोश हो जाते हैं लोग तो ऐसा क्या होता है नहीं बट रियालिटी कि बहुष कोई नहीं हुआ था मेरे क्लास में मेरे बैच में तो कोई बहुष नहीं हो तो मुझे आज भी याद है जब हमें ग्रुप्स में रॉल नुबर वाइस जिवाइड कर दिया गया था कि इतना से इतना रॉल नुबर जैसे वन तु फिफ्टी एक के पासरा उसको एक टीचर टीम पढ़ाएंगे और दूसरा मतलब आगे का जितने भी रॉल नुबर थे हमारे में हंड़ेड सुइंट से तो फिफ्टी एंटु हंड़ेड बाकी में दूसरे कड़वर में तो मुझे याद है जिस दिन हमें बोला गया था कि तुम्हें खुद से डाइसेक्ट क खून न बहने लगे मतलब उतना नहीं अच्छे से पता था कि नहीं आइसा नहीं होता है तो उसके बाद मैंने जब मुझे बोला गया था तो मैंने अपनी डाइसेक्शन किट लेकर राया थी अपने साथ हाँ एपरन भी लेकर राया था क्योंकि इस बहुत इंपोर्टन हो फिर इन नाइफ ली उसमें ब्लेड लगाया उसके बाद उन्होंने मेरे सामने मतलब कैड़र का एक लाविकल वाला रीजन होता है जहां पर मसल्स रहता है प्टोरल लेसमेजमाइनर उस ये एरिया को उन्होंने मतलब डाइसेक्शन करना शुरू किया तो मैं इतनी जादे पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा मतलब बहुत जादे अजीव-जीव खयालाग बट क्या हुआ कि जब उन्होंने डाइसे किया तो अंदर से कोई भी मतलब ऐसा खुन मून कुछ यह समय नहीं निकला तो बाद में सर ने बताया कि वह जो फिमोरल आर्टरी होती है लोर में केड़ेवर के उससे वह लोग फॉर्मेल इंजो होता है फॉर्मेल इंको डाल देते हैं जिससे क्या होता है कि मतलब कुछ टाइम के बाद बॉडी भी स्मेल नहीं करती है और ब्लड तो ऐसे हटी जाता है तो वाइट एकदम अंदर से वाइट टाइप की लगती है तो इससे क्या होता है हमें भी जादा देखने में प्रॉब्लम नहीं होती है और दूसरी चीज यह कि फॉर्मलिन डलाता है इसलिए बहुत जादी वह मतलब उस्मेल आती वह आंक में बहुत लगती है और आंसू टाइप का जैसे कि प्याज काटने में आता है उसे टाइका तो तो फॉर्मलिन के वएसे चब भी कैड़वर को निकाल के मतलब लिटाया जाता था टेबल्स पर तो उस टाइम बहुत जादा बहुत जादा वही समेल आती थी और सबके आंक से पानी आने लगता था और जो जाते जैसे डाइसेक्ट करने यह सब तब तो और जादा मतलब में आदत नहीं होती है तो वही सर डाइसेक्ट करके दिखा दिये तो अब लगा कि नहीं निकलता है पूरा अंदर से ठीक है तो अंदर के मसल्स दिखे मुझे उसके बाद मुझे नर्व दिखा सर बताए कि नर्व आर्टरी वेंस को देखने में डिफरेंस क्या-क्या होती हैं फिर सर ने कहा कि कुछ students अब खुद से करेंगे dissect अब तो इसमें मेरी हालत करा हो गई कि मतलब खुद से नाइफ पकड़ के मतलब काटना कड़ेवर को सोच करी बट फिर भी मुझे मतलब एक इंट्रेस्ट भी था अंदर से डर भी था बट एक curiosity भी थी अंदर से तो मैंने जट से गलव पैना फिर मैंने नाइफ ली और उसके बाद मैंने मतलब मुझे पता रही था प्रोसीजर सर ने बताया तो दो तीन और मेरे बैस्मेट से वो कर रहे थे तो मैंने उसी रीजिए में मतलब हलका हलका सारगा उपर का जो स्किन है वो हटाना शुरू किया और स्क यह बिए खुंद आक जाहिएतर में मंने में ग्लाइट को साथी तो कीैटिर में मैंने बार खुंद वेश्म लाइक lesi proprieten को थे और सेड हान उसको कितने वी यह आएम की फोर आम की उसके बाद लोरल मितलब झालब हम गलब बहुत चीज़ें कर के वी बहुत छीजर हिसराज टाइम में सबसे memorable experiences में से एक है मेरा और यह अगर आपका भी होगा जब ही आप करेंगे या फिर आपने किया होगा यह आपका भी बहुत memorable experience होगा so तब तक के लिए thank you so much मिलते हैं अगले वीडियो में